दोस्तों, आज के तेजी से भागती दौड़ती जिंदगी और गलत लाइफस्टाइल की वजह से शरीर में जरूरी प्रोटीन और मिनरल्स की कमी होने लगती है, विटामिन्स की कमी होने लगती है, जिसकी वजह से शरीर कमजोर पड़ने लगती है। फिर कुछ समय के बाद शरीर बीमारी की गिरफ्त में आ जाते हैं। इसलिए हेल्दी रहने के लिए जरूरी है सही डाइट और कुछ घरेलू उपायों की। आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इफेक्टिव चीज के बारे में बताने वाला हूं, जिसका सेवन करके आप अपने बॉडी की कई सारी प्रॉब्लम्स को जड़ से खत्म कर सकते हो। जिस चीज की मैं बात कर रहा हूं दोस्तों, वो चीज है खसखस। खसखस दोस्तों, इसमें ओमेगा थ्री और omega six fatty acid, protein, fibre, potassium और फोलेट अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इन सब के अलावा इसमें calcium, manganese, thiamine, vitamin B आदि पाया जाता है, जो शरीर के बहुत से रोगों को जड़ से खत्म करता है। और खसखस को दूध के साथ लेने से इसका फायदा कई गुना बढ़ जाता है। अगर आपके शरीर में सूजन रहती है, स्वेलिंग रहती है, हाथ पैर सूजे रहते हैं, चेहरा सूजा हुआ रहता है, कमर में, जोड़ों में, हड्डियों में हमेशा दर्द रहता है, रात को जब आप सोते हैं तो पैरों में, टांगों में दर्द होता है, थायराइड हो गया है, थायराइड की वजह से मोटापा बढ़ रहा है, कम दिखाई देने की प्रॉब्लम है, आंखों पे चश्मा लगा हुआ है, धुंधला दिखता है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, कब्ज है, हमेशा कब्जियत रहती है, सुबह पेट ठीक से साफ नहीं होता, किडनी में पथरी की समस्या है, इम्यूनिटी कमजोर हो गई है, बार बार आप बीमार पड़ते रहते हो, मेमोरी पावर वीक है, चेहरे पर चमक नहीं है, अनिद्रा की प्रॉब्लम है, यानी कि रात को ठीक से नींद नहीं आती या सोने के लिए आपको दवाइयों का सहारा लेना पड़ता है, आपका शरीर कमजोर हो गया हो, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि हम इस वीडियो में बात करेंगे खसखस दूध को पीने के फायदों के बारे में। दोस्तों, बहुत से लोगों को हमेशा यही शिकायत रहती है कि हम लोग खाते तो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम अक्सर बीमार पड़ते रहते हैं, उस चीज़ का हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। यही हाल आपके साथ भी है, तो इस पर ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी चीज़ कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, अगर आप उसे सही समय पर और सही तरीके से नहीं खाएंगे तो उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं होगा। आइए देखते हैं कि खसखस दूध का हमें सेवन कब करना है, कितनी मात्रा में करना है और कब तक करना है। दोस्तों, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि एक से डेढ़ चम्मच खसखस के बीजों को थोड़े से पानी में तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रखते हैं। भिगोने के बाद इसके पौष्टिक तत्व और भी बढ़ जाते हैं। एक गिलास दूध में भीगे हुए किशमिश को मिलाइए। आप चाहें तो उसमें चार से पाँच बादाम भी ऐड कर सकते हो या फिर एक मुट्ठी मखाना ऐड कर सकते हो, इससे इसकी ताकत और भी कई गुना बढ़ जाएगी। दूध में खसखस डालने के बाद अगर आप मखाना डालते हो तो उसे पाँच से सात मिनट तक बॉयल कर लीजिए। मिठास के लिए आप चाहें तो उसमें मिश्री मिला लेंगे और रात को सोने से एक घंटे पहले इसका लगातार दो महीने तक सेवन करना है। दोस्तों, ये इतना पावरफुल ड्रिंक, इतना पावरफुल औषधि बन जाता है कि ये पुराने से पुरानी कमजोरी, हाथ पैर दर्द, सुस्ती, थकान, आलस, सभी तरह के शारीरिक कमजोरी को दूर करता है, वीर्य बल को बढ़ाता है। अगर आपको काम में मन नहीं लगता हो या फिर थोड़े ही काम करने पे थक जाते हो, कुछ भी करने का मन नहीं लगता हो, दिन भर सोने का मन करता हो, तो आप इस रेमेडी को जरूर फॉलो कीजिए, आपको बहुत जबरदस्त फायदा मिलेगा। चलिए विस्तार से देखते हैं खसखस वाले दूध को पीने के फायदे के बारे में। दोस्तों, आप इसे रात को सोने से पहले पिएंगे तो इससे नींद बहुत ही गजब की आएगी। इससे आपका स्ट्रेस दूर होगा, माइंड रिलैक्स होगा, नींद गहरी आएगी। जब आप सुबह उठोगे तो फ्रेश फील करोगे, आलस कमजोरी नहीं रहेगी, बॉडी में नई ताजगी महसूस करोगे। दोस्तों, खसखस में पाया जाने वाला ओपियम अल्कोलाइड सभी प्रकार के दर्द, जी हाँ, जोड़ों में दर्द हो, कमर में दर्द हो, हाथ पैर में दर्द हो, बदन में दर्द हो, मोच की वजह से दर्द हो गया हो, सर दर्द हो, इस तरह के दर्द में खसखस वाला दूध बेहद ही फायदेमंद है, क्योंकि इसमें ओपियम अल्कलाइड पाया जाता है जो दर्द को दूर करता है। इसके अलावा दोस्तों, इसमें कैल्शियम पाया जाता है जो हमारे हड्डियों के लिए, दांतों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो आप खसखस वाला दूध पियोगे तो आपकी हड्डियां मजबूत होंगी, दांत मजबूत होंगे और भविष्य में ऑस्टियोपोरोसिस या फिर अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम नहीं होगी। खसखस वाला दूध दिमाग को तेज करता है। अगर आपको या आपके घर में किसी भी मेंबर को भूलने की बीमारी है या फिर बच्चों के मेमोरी पावर को बढ़ाना चाहते हैं तो ये बहुत ही हेल्प करेगा, क्योंकि खसखस में कैल्शियम, आयरन, कॉपर होता है जो दिमागी क्षमता को बढ़ाने में हेल्प करता है। साथ ही दिमाग को कुल रखता है, स्ट्रेस को कम करता है। इसके सेवन से डिप्रेशन से राहत मिलती है। अगर आप अपने बच्चों को देना चाहते हो तो 12 साल से छोटे बच्चों को नहीं देना है और 12 साल से ऊपर के बच्चों को दे भी रहे हैं तो खसखस की क्वांटिटी आधी छोटी चम्मच होना चाहिए और साथ में उसमें बादाम जरूर मिलाएं। इसके अलावा दोस्तों, ये स्किन पर होने वाली झुर्रियों को भी कम करने में हेल्प करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं जो आपको लंबे समय तक जमा बनाए रखने में हेल्प करते हैं। अगर आपको असमय झुर्रियाँ आ गई हैं चेहरे पर, आप अपने उम्र से ज़्यादा दिखते हो, 25 साल की उम्र में भी 35 के दिखते हो, तो दोस्तों ये समझ लो कि आप काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेते हो। आप शरीर में जरूरी पोषक तत्वों की कमी को पूरी नहीं कर पाते हो। आपको इस पे ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है। एक्सरसाइज, योगा नहीं कर पाते होंगे, इस वजह से आप अपने उम्र से ज़्यादा दिखते हो। तो सबसे पहले बात ध्यान रखिए कि आपको अपने शरीर को प्रॉपर विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन देने होंगे। तो इसके लिए आप रात को खसखस वाला दूध मखाने और बादाम के साथ जरूर सेवन किया करें। इससे आपके शरीर को पूरे पोषक तत्व मिलेंगे और साथ ही साथ सुबह जब भी आप उठें तो एक्सरसाइज, योगा जरूर करें। इसके अलावा आप झड़ते हुए बालों से परेशान हैं तो आप खसखस वाला दूध जरूर पीजिए। उसमें आप बादाम और मखाना भी मिलाइए। इसमें दोस्तों विटामिन ई होता है, जिंक होता है जो बालों को घना और मजबूत करते हैं। बाल झड़ने की समस्या आपकी कुछ ही दिनों में ठीक हो जाएगी और बालों के ग्रोथ में आपको मदद मिलेगी। इसके अलावा आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं तो हफ्ते में 2 से 3 दिन प्याज का रस लगाइए बालों में। प्याज को क्रश करके उसका रस लीजिए या फिर ग्राइंड करके उसका रस निकालिए, उसके जूस को बालों पे लगाइए, जड़ों पे लगाइए। इससे बाल झड़ने की समस्या ठीक हो जाएगी और बाल घने और मजबूत हो जाएंगे। इसके साथ साथ ही साथ विटामिन सी वाली चीज़ें खाइए, जैसे कि आंवला खा सकते हैं, संतरा खा सकते हैं। अमरूद में काफ़ी ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है तो अमरूद खाइए। सारी ये प्रॉब्लम जो होती है हमारे शरीर में, ये होता है दोस्तों डाइट खराब होने की वजह से। इसके अलावा घर में कोई ऐसे सदस्य हो जिनको बीपी की समस्या हो, हाई बीपी की समस्या हो, उन्हें खसखस वाला दूध रात को जरूर देना चाहिए। इसमें पोटेशियम पाया जाता है जो बीपी को कंट्रोल करने में हेल्प करता है। साथ ही दोस्तों, अगर आप बीपी की दवाई खाते हो, घर में कोई ऐसा सदस्य हो जिनको हाई बीपी की समस्या हो, तो उन्हें अर्जुन की छाल का काढ़ा पीना चाहिए। खसखस दूध रात को पीने के अलावा सुबह जब भी आप उठें तो 15 से 20 ग्राम अर्जुन की छाल ले लें। अर्जुन का छाल आपको किसी भी पंसारी दुकान में मिल जाएगा या फिर अर्जुन का पेड़ होता है, आप उसकी तने से छाल खुद से निकाल सकते हो। अर्जुन की छाल को एक गिलास पानी में डालें, उसे तब तक उबालें जब तक पानी आधा ना रह जाए और उस पानी को छान कर रोज सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले पिएं। ऐसा करने से हाई बीपी की समस्या, कोलेस्ट्रॉल की समस्या और डायबिटीज तीनों रोगों में यह औषधि काफ़ी अच्छा काम करता है। इसके अलावा आंखें कमजोर हो गई हों, दूर पास का ना दिखता हो, आंखों से धुंधला दिखता हो, तो उन्हें खसखस वाले दूध में बादाम और मखाना मिलाकर लगातार दो महीने तक पीना चाहिए। इससे उनकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी और याददाश्त भी बढ़ेगी, दिमाग भी तेज होगा। और साथ ही साथ सुबह जब भी आप उठे तो हरे घासों पे नंगे पैर चलें, इससे भी आंखों की रोशनी बढ़ती है। और रात को सोने से पहले तलुओं पर घी की मालिश करें, घी या फिर सरसों के तेल की मालिश करके सो सकते हो, इससे आपको फायदा मिलेगा। तो ये है दोस्तों खसखस वाले दूध पीने के फायदे। आप जरूर इसे पीजिए और इसके फायदे उठाइए। आपको इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।